सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियो के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सबस्क्राइब करें और बैल आइकन पर क्लिक करें सबस्क्राइब कराची मैं हूँ आथ की मेजबां रिदा सफीर और मैं हूँ महमध यासर जी हमारा आपका साथ महारा रहता है माड़ी टू फ्राइड़ और आज आपके सामने मौजूद है बहुत सारी खबरों तफ्सरों और बेबाग तर्जियों के साथ सबस्क्राइब बात करते हैं आजाद कश्विर और पाकिस्तान की मुख्तलिफ शेरों में जलजले के जटके ची शदीद कल महसूस हुए 26 अफराद जांबहा को गए 300 जखमियों की इस वक बताई जारी है कि तादाद बहुत चुकी है और जांबहा का फराद की भी तादाद बताई जाती कि मजीद बढ़ सकती है अनफॉर्चिनिट वाकिया कल के दिन का और उसके बाद जन फॉर्मिशन और जेशन मिनिस्टर साहिबा का फरिजास अचेवान का जैसरार का स्टेटमिंट आया है उसको तक्रीमैन पूरे पाकिसान ने पूरी नेशन ने घम और घुस्ट कास्षपर इजार भी किया है और उसको भरपूर अन्दाज में कंटैम किया है मेरपूर में जलजला आर्मी चीफ की पौच को इंदादी सरगर्मियों में इसा लेने की हिदायत कश्मीर की सूरत अबतर सूरत अबतर सूरत अबतर पर दुनिया की खामोशी हरान कुन है मकबूसा कश्मीर से कर्फियों उटाने तक मुदी से मुझाकरात का फायदा नहीं होगा ये कहना है वजीराजम इम्रान खाना इम्रान खान की न्यूजिलेंड की वजीराजम जेसने आड़न से भी मुलाकात पाकफोच का भारती आर्मी चीफ की गीदर भप्कियों का करारा जबाब कराजशी में वजीराजशा महमुद कुरेशी को काबीन और कौम के आगे जवाब देना होगा यू एन एच आर्सी में 16 मुमाले की हमायत क्यों नहीं मिली जबके 58 मुमाले की हमायत हासल होने का दावा था वफाकी वजीर आभी वसाइल फैसल वाड़ा कह रहे है जमीने भी करवट ली है उसको भी इतनी जल्दी ये तब्दील ये कबूल नहीं है फर्दॉस अर्शक आवान साहिबा है जिसका अभी तथक्रा हो रहा था ये वह बयान था जिसके वह जजह से बहुत आदें का निशाना मनाए जा रहा रहा है पिल्कुल जी और फिर उस ल जुज़ा को हिदायत दें कि वह सो समझ कर स्टेटमेंट जारी करें पराल ये वही मौतरमा है जो किसे पहले ये भी स्टेटमेंट दे चुकी है लाइशों में कि दो टके के लोग बैठ कर जहा सासदानों पर हुरुकूमत पर तंस करतें तो दो टके का कि कौन है क्या है वह इस स्टेटमेंट के बाद बहुत अराम से अंदाजा हो रहता है किया सकते है वरहल आगे बढ़ें आपको बताएं वजारत दाखला के तमाम थानों में सिसी टीवी कैमरें नस्व करने का फैसला सामने आया है पंजाब मॉडल थानों का बुरा हाल अर्ब रुपे के अपरेशन फंड्स का कोई रिकॉर्ड नहीं है नवाज शरीफ ने जजज वीडियो स्केंडल में सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर दिया है इस दो खबरें अलाग अलागे परवेज मुशरफ आयनी शिखनी केस मैप को इलतिवा नहीं मिलेगी अदालत को दो तोक मौकिफ और वजीराजम बनने की खायश अगर वजीराजम बन गए तो क्या अमरी की हकूमत उनसे डील करेगी पीपल्स पार्टी का लॉंग मार्ट से कब्ल एक और कसीर जमाती का उन्फरंच का मतालबा इसलामबाद से पांच साल में 61 बच्चों को एकवा किया जाने का इनकशाफ सामने आया है मुई भर में डेंगी की मजमूरी केसिस की तादाद 11783 तर पहुंच गए जबके पंजाब में डेंगी से मतासरा मरीजों की तादाद धाई हजास से तजाफ कर जए बिल्कुल जी और इसके इलावा आपको बताएं के सानिया चोनिया में पुलिस की गफलत के मजीद इनकिशाफात सामने आये साबिक डी पियो सूबा बदर कर दिये गए है सिन असमली लास प्रोडक्शन आटर के मौंगे पर एवान में गर्मकर दी बिलावल बुट्रों के आमद से कबल नैप टीम के खुशिशा के घर की तलाशी हुकूमत के खात्मे के लिए जन्वरी की डेडलाइन दे दी कौमी इसके साब बियोरो नैब ने शरजील मेमन के खिलाफ एक और रफरेंस तायर कर दिया बाराल आगे आपको बताएं नैब टीम के कराशी मेलाकत कायम खानी के घर पर दुबारा चापा नैब हुकाम की जाने से लॉकर खोलने की सड़ तोड कोशिश ड्रिल मशीनों के जरिये भी लॉकर तोडने में काम्याबी नहीं मिल सकी है और ये सड़ तोड कोशिश जानी ह सफाई वालो ने मुराद अली शा को सफाई से मामू बनाती है गुल्शन इकबाल ब्लॉक 6 के दोरे के मौके पर कच्रे को डंपिंग करने के लिए ट्रक में भरा गया था लेकिन वजीराला सिन्द के रवाना होते ही कच्रा भरा ट्रक अमले ने दुबारा उसी जग़ा पर सफाई निशाहन दही पर एक लाग रुपे नाम का ऐलान वेरी गुड़ जी सफाई गनी का कहना है के वीडियो बना कर भीजने वाले को एक लाग रुपे नाम देंगे कराची में जहन बूर्च कर मसाइल पैदा किये जा रहा है जले मुझे लगता है यही कार करना बढ़ेगा कम से काम एक लाग रुपे मिल जाएंगे आज से यह एकुड़ पैसे बिजिए तो टॉप करते हैं वे तो टॉप नहीं रहे तो यही काम करते हैं और वीडियो जो पर आपको पताएं कि कराची में जी जिन्दा मुर्गी कीमत अब तक की बलं तरीन सथा पर पहुंच गई है 270-280 रुपए जब के चिकन के गोश्ट की कीमत 480-500 रुपए फी किलो तक पहुंच गई है बुटकु जी यहाल कमोडिटीज का इसके पर आज बड़ी तफिल से गफ्तूब करेंगे बैराल मजीद खब्रे शेडूल बैंकों से लिए गए हुकोमती कर्जों में 99 फीसद इसाफा बलकुल और आपको बताओं कि यह बैंकों से कर्जे लेने के मामलात यहां तक पहुंच कि अब युनिवर्सटी के चुके एट्रिसी के बजट में चौंक में कट लगा है तो आपको बताएं कि अब जुसिंद की उनिवर्सटी है वो इस तरफ जा रही है और पजाब की खासफ़ पे कि जी वो जाके अब लोन लेंगी बैंक से और अपने जो है वो इतन खाय और कंट्रोल करेंगी अब यह अजुकेशन सेक्टर वाले भी जाजा के करदे लेंगे बरहाल चलें तो आपके मुल्की जरह मुबादला इसमें इजाफा हो रहा है बहराल यह क्लेम तो करेंगे इसको सक्सेस लिकिन यह अचली होता क्या है यह आज आपको बताएंगे मुल्की दस बड़ी बजली की तक्सीमकार कमपनियों ने एक साल के दौरान 157 अरब रुपे के लाइन लॉसिस का बोच सारफीन पर डाल दिया मुल्क बहर में रवा हपते गरच चमक के साथ बारिश का अलर्ट भी जारी हो गया है मेर्टान वी सुप्रिम कोट ने पारिमिन मुथ्टल करने का फैसला गर कानूनी करार दे दिया है अमरीका सहुनियत की मुखालिफत कभी बरदाश्ट नहीं करेगा यह कहना है अमरीकी सद्ड डानल्ड ट्राम का आपके सामने है सारी स्टूौशन आप देखंगरे आप बैदे तरीक इसस्ते क्या कह सकते हैं ? जाये मुलक शुरत हाल हो है या मुलक से बाहर मुलक से बाहर की शुरत जिसको कहा जाता है, almost, and it's looking very nice, बहुत अच्छे pattern पे, fabric पे बनाया गया है, ocean blue जिसे आप कह सकते है, exactly, it's its color, and हमें जो भेजा है वो लाइबास collection ने भेजा है, जी, लाइबास collection के नाम से, इनका Facebook पे पेज है, Tariq Road पे इनका आउटलेच है, लाइबास clothing के नाम से, इनका Instagram पे पेंट्रिट पे ट्राउजर और इसके साथ ये embroidery cuts पे, आप देख रहे हैं के shirt को design किया गया है, it's color combination बहुत अच्छा है, कि golden का इस पे काम है, light light आप इसको easily wear कर सकते हैं, carry कर सकते हैं, parties में, कहीं भी जाना है, तो thank you so very much, लाइबास collection, and Ibrahim Tarwala is our designer, Ibrahim Tarwala for sending us this beautiful dress, जी, आज इस dress को बेजने के लिए, आपको बेहर चुक्रिया जी, इसी तरह, हमारे साथ डिजाइने के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मैं बार बार इसी के साथ जी, एक ब्रेक के बाद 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 वापस आते हैं, आपने लेकिन कहीं नीजाना, stay tuned, देखते रहे हैं, good morning Karaj जी प्रोग्राम एक दफ़ा फिर आपको खुशाम देद कहेंगे, ब्रेक पे जाने से पहले हैं, और प्रोग्राम के अगास में बाद नाम प्रकों के हवाले से, आम खबरों की तफसिलाद प्रोग्राम में शेयर करेंगे, इसके साथ-साथ आपकी लाइप का सिलसला भी, बिल्कुल जी, और साथ ही साथ सबसे पहले संद्ध हकूमत की बात हो रही थी, और जी, खबर ये है कि एक वीडियो बनाने पर एक लाक रुपे मिलने वाले हैं, बिल्कुल जी, बहतरीन रोजगार का जो सहीया है, वो फराम किया गया है, कराच्छों के शेहरी हैं उनके ल बना सकते हैं, आपके लिए बड़ा सान है, तो आप चार ये पांच लाग रुपे की तहडी जिसको हम कहते हैं वो लगा सकते हैं, तो ये अच्छा मौका है, इसके लाव आप लुग भी जब प्रोग्रम देखा हैं, उनके लिए एक अच्छा मौका है, सुनेरी मौका है, दफ्तरों को आज चुटी करें, और कोशिश करें कुछ सौड़कों के कच्रे फेक रहे हैं, उसकी जब भूपर रहे हैं, तो बेतरीन काम है, बड़ा शुकर कुजा रहे हैं, हम लोग जो हम और ढूंडें, कच्रे जो कुंडी वैसे तो अब जादा मेनत नहीं करनी पड़ के जरीए करेंगे, कैचसर करेंगे या सिर्फ आपको मॉबाल के ओपर आपके टेक्स मेसिज भेज़ देंगे, कि आपको प्रोग्राम का टिकेट निकलाया है, तो इस तरह कोई अगर स्कीम है, तो अभी तक तो बात नहीं होई किसी हुकुमती नमाइंदे से लिकन अगर हो पहले भी आपको मालुम होगा के इस तरह के मावलाथ होते आए हैं कि जितने भी पालिसी मेकर हैं, ये मुतासर अफराद हैं ये वो देख देख एगा एगा एंगे तेलिविजन पर आज कल बड़े मशूर प्रोग्रम आप बेख रहे हैं जिसके अंदर मोटर साइकले दी डंड लगाने पर दरख से चलांग लगा देने पर और इस तरह और बहुत सारे अगर आप कारणामे करके दिखाएंगे तो आपको मोटर साइकल भी मिलेगी सुना भी मिल सकता है और इस तरह की कोई प्रोग्राम्स टीवी के उपर आप देखते रहते हैं यह उन से मतासिर होक यह सकीम भी मतारिف कराई गई है सिंद्धकूमत की जानिब से तो हो सकता है कि आने आपकी शुकायत का जाला किया जाए जाए हो सकता है के hybrid आपको दें तयर तो बहले लिए सिंद्धकूमत के पैलेसी है कच्रा फेकने मानों के खिलाग तो आप समझ लेंके से क्ड़ा तरोज एक अर बड़ी आम खाबर गुल्चन एकबाल से जब कच्रा उठानी के लिए वजीराला साब आरा थे तो पहले से मेडिया वहां पे मौझू था फोटो सेशन हुआ कच्रे के अंदर जब ट्रुक में डाला गया और जैसे ही वजीराला साब वहां से रवाना हुँए पर दुबार से कच्रा जगा पर गिरातीया गया जाम कर दिया गया यह जी प्लानी बार आज तो अधिस आख्शली है वजीराला थे प्लाइटी तो बच्छे बच्छों को रेडिग है बिकुल और हकीकतन तो यह बखेड़ा ए सिटी है वबाल सिटी है मसाइल कामबार सिटी है जैसा भी खबरों में क्योंके हम लोग तो अपनी आदत से मजबूर है रोश्णियों का शेर हमेशा इसके नाम के साथ लगा देते हैं जो कभी माज़ी में किसी जमाने में हुआ करता था याद नहीं कितनी पुरानी बात है लेकिन अब कच्छे का इसको बाकाइदा इसका टाइटल जो होना चाहिए तो कच्छे का शेर कराची है और ये ज्यादा बितर इसके लिए क्योंके हकीकत का सामना हमें करना होगा चाहिए इसका जिमेदार जो भी हो चाहिए हम खुद हो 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 कोई भी हो लेकिन है कि कच्छे का शेर है और अब रो जमेतारी आप परायत होती है कि आप इस तरह से कच्रे को ना फेटें डोंगा आप आपके और यकिनां कारवाई होगी और कारवाई करने काम सारी चीजों काम साथ है आपको बताने का, समझाने का ताक कि आप इसको सीजिए लें कि मैं अब भी देख रही ती कि जैसे कि मोटर लगा रहे उस पर इसकी वाइलेशन पर भी जो है वो चलान किया जा रहा है अब इस वक्त कराशी शहर में तो रूल ओफ लॉक की बात करती है अगर और सब तो फिर हमें यहां यह बेसिक चीज़ें जिन से शुरुआत करनी पड़ेगी अगर हम अपने तौर से चीज़ों को नहीं करेंगे तो फिर हमें मेरा खाल से एक्सपेक्ट नहीं करना शाहिए हुक्म आमने से के वो भी कुछ करेंगे बिल्कुल ऐसा ही है और जर्माने थोड़ से ज्यादा सक्त होने चाहिए क्योंकि हमारे मिजाज में यह चीज़े शामिल नहीं है कि कानून की पाबंदी की जाए और जैसे भी ट्राफिक के जो रूल्स की वाइलेशन है सबसे जादा वह यहां पर नज़र आती खास वर पर जो मोटर साइकल सवार है और जहां भी आप देखेंगे ट्राफिक जहां में ट्राफिक हसल आपको नज़र आएगा महाँ पर आप देखते हैं कि सोड़को कि उपर से मोटर साइकल एक ट्राफिक से उठाकर दूसरी जगह रखते हैं और महाँ पर स्टार्ट करके रौंग में जाना शुरू कर देते हैं तो यह माशाला कम का मिजज है ऐसी सूरत में होना यह चाहिए क्योंकि यह बाद आने माले लोग नहीं हैं और यह बात जो सु कि बाद आफाका होना शुरू हो, यह महद इनको सौ दूसर रौपय का चलान कर देने से मौमनाथ हल नहीं होंगे, यह बात बड़ी सक्त है, आपको यकिन है नागावार गुजरे की, लेकिन क्योंकि आप अपने मिजज जरा देख लीजिए, और सुड़कों पे जो आई द इन तमाशे होते रहते हैं, यह हर वक्के तमाशे हैं, इसकी बड़ी जिम्मदारी आपके उपर आइद होती है, तो मैं इस वकिए गुजारिश करूंगा कि जितने भी मुतालिका लोग यह तेख रहे हैं इसे लोगों को कम असकम दो या तीन देन तो कम असकम इनको अगर जेले में रखे हैं, इनके मोटर साइकल को भी बंद करें, इनको भी सक्स सक्स सजाएं दी जाएं, अब देखें आइस्ता इस्ता हुद ही है, ठीक होना आई शिरूर चाहिए, मैं देख रही थी एक सर्विस लेन में, ठीक है, और रड़ी गाडियां पैक्ड हो गई है, नह सब्सक्राइब होगी कि चूटी गजरे, वहां से ये बाइक वाइक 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 है, तुम लोग रुको गे तो आगे पीछे होंगे और पूरा ट्राफिक जो जाम हुआ है, वो पूरा रोड रोड क्लेर होगा, ये जाँ जाँ, मतलब वत ता हैल ये प्लार रोई जितने लोग देख रहां है, सब शामिल है, सरहलाई है जरूर लोगो को सेंस नहीं है, तो साइड मो या तो उस तरी दो मिट के लिए कहें क्या आप गाडी को इस तरह निकाले आप निकाले, क्लेर करा हैं, पहले तो लोग क्लेर करा देते हैं, अभी भी कुछ लोग सब जाम बढ़ा है, वो बाइक वाले एक दो ऐसे कि उनको बस घुसने की पड़ी है, जगा है नहीं, सब जाम स्टक्ड है, बंपर टू बंपर काड़ी लगी है, और वो पिर भी उसमें जा रहे हैं कि हम घुसके निकल जाएं गई से, बिल्कुल आदत से मजबूर है, और क्योंकि ये बाद आने वाले नहीं है, बार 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 ये बात कह रहा हूं कि इनके खिलास सखत कारवाई होने चाहिए, और सखत का मतलब ये कि कम असकम इनको तीन देन जेल में रखें, और इनकी गाड़ी भी बंद रखें, उसके बाद शायद अफाका होना शुरू हो जा कि इसतना कानून की जो वालेशन कर रहे हैं हास और सखतों के उपर उनके सख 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 उनको सजाएं दी जाए और ये बहुत जरूरी हो गया है क्योंकि कराची जैसे शहर में जहां मसाइल पहले ही बहुत जादा हैं, लोग अपने मिजाज को तबदील करने के लिए तयार नहीं है, गड़ी वाले भी ट्रैफिक वाइलेशन कर रहे हैं, इसी बात नहीं कि सर्फ मोटर साइकल वाले इसके अंदर है, गड़ी वाले बहुत सारे लोग इसमें अपना अखिरदार अता कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी लेन में जाएंगे, ठीक है, इतना भी और इसकी मोटर साइट अपकी अर्लाइब कार नहीं है, अगर आपको ।ो पूरी दुनिया में अमर्जनसी लेन होती है, मुह से वह लोग जिनको जलदी जाना है, जिनको अपास स्पीड उर्क ना गड़ानी है वह जाते हैं, यह तो भास लेन में आपकी अप्र जल्दी ज और फिर इसके उपर नॉमल स्पीड से जाए अगर किसी को ओवर्टेक करना चाहते हैं तो फास्ट रेन का इस्तेमाल करें और उसके उपर फिर यह बता रहा हूं दोरा रहा हूं बार बार किसके उपर आप जो है वो इसने आपने आराम नहीं करना है और सारा रास्ता इस पे करना होता है वापस अपने लेन में आना होता है एक तरफ आप एम्लेंसिस के लिए रास्ता देते हैं जो कि आपको शायद नहीं पता होगा और ठीक है ज़रूरत भी नहीं है मोटर साइकल वालों के लिए एक अलग लेन शारा फैसल के उपर बनाई कई है आप जाके कभी ग बुजरियों को भी लेते हैं बईको लीचे अलेकुम काजबर करें कहां से अलेकुम अच्छा गार मारा रापता मुंकता हो गया बहुत देर से कॉलर से बरहाल अब कॉल कर सकते 02134134487 नमबर ना बुजरियों कॉल हमाई साथ राम लो सकते हैं जी एक और कॉलर उनको लेत अलेकुम सब्साम अलेकुम साम, रिदा छॉट मेरे दिए खाटी रड़ जो खाटी रख जी आखिए और अडिया जी टुट्र बाटी रग जावार है, विद्धिए ट्राफिक टुर्टी रब्साइब को छेड़ भी दिए बाटी रग्डी अजिए आखिए विद्र तो हमारे मीडिया की ख़़र बहुत बड़ी होती है कि गाड़ी वाले ने ख्याल ने ख्याल ने खिया और अपने रहुने उसको कुचल दिया तो यह हमारे हाँ जो खराबी है कि हम जाती तौर पर अपनी आप को पहले ठीट नहीं करते हैं यह सबसे बड़ा मसले है कुछ दिन पहले मेरा पिछले हफ़े आप लोग यही ऐसे नेशन जो हमें खराबियां को डिसकस कर रहे हैं मुझे बहुत अच्छा लगा और मेरी खाहिश है कि तमाम चैनल इस मौजू के ओपर डेली बेसिस पर अगर लोगों को इस साथ बात करें जिसे आप लोगों को यह बहुतार बात करें लोगों को यह खराबियां जनिया ने उड़ारा का में दोर करना उनका तो है नगर उनसे पहले हम खुद को ठीक करने तो उन तक बात पहुंचे ही ना आप देखें कि इतनी बड़ी ल्गशरी गारी जारी होग जारी होगी और यह विखिए आपक्रोग और फ्टार एक राफ विख यह था अपिए उड़ाम, विख और प्रेया काम उपर हुआ है यह विए प्री चाहिए ज़िए भीज अपिए आपला है अब लुग आपको आपने चिक्टिक आपगारे कि मैं अच्छिटीओता है पुलिस वाले सहाब थे बड़े अपना डिसक्स किया है पुलिस कम है कितना आपको पता है कि बुरा सम्झा चाहता है और इसके खामया कोता हैं कितनी है लेकिन जो अच्छी बात है वो शाहिज हम सब को शेयर करनी जरूरी है और इस प्लैटफॉर्म पेचे ज़रे है अपने नससी है जरुन मेरे कि खान में सबस्क्रावी आप lights ऍंप। 利यर को में सब्सक्रादी आपि क्ष्राशना ऐसे जर्णा में आसे तरह से यह नहीं पैकना कच्छा अइसे थे म़क्रा कि अख्रासे नहीं पैकना मैं आपने सही का, यह बड़ी बुनियादी चीज है, आप इसलिए करनी पड़ती है, कि यह बच्पन में सिखाई जाती है, जब बच्चा बोलना शुरू करता है, उसको कोई सिखाया जाता है, कि जब आप किसी से कोई चीज लें, या अगर किसी से कोई फेवर लें, तो उसक शुक्रिया आदा करें, कौम के मिजज में ये शामिल ही नहीं, आप किसी के साथ कितना भी अच्छा काम करें, वो आपको देखतावा, ऐसे ही सरहलातावा, निकल जागए, यह कौम का मिजज में आपको बता रहा हूँ, हाद धोने के लिए किसी जगह पर आप जाकर इनको आप धोने के लिए खड़े होते हैं, यह टाप को खोलके खड़े हो जाते हैं, और फिर यह अपनी बातों में मस्रूफ हो जाते हैं, यहां तक देखाए कि लोग फून के ओपर बात करें, और टाप को लावा, यह भी सेंस डिवलप करने की ज़रूरत है, कच्छा कहाँ फे उसको ये सिखाई जाती है लेकिन ये आजीम तरीन कौम इन तमाम चीजों से आ रही है तल्ख लग रही है बात लेकिन ये बात आप सुननी पड़ेगी तो ये इस वक्त कौम का मिज़ाज है तो इनको तमाम चीजों को अभी सीखने में बहुत टाइम लगेगा पहले ये होगा तो फिर आप अंदासर लगाएं कि किस तरह सुधार आएगा किस तरह चीज़े ठीक होंगी ये कच्रे की कहानिया रोजाना आपको सुना रहा है कि कच्रा उठाकर फेका जा रहा है अब ये अल्मिया है कि 13,000 टन कच्रा उठाकर फेकते हैं 30,000 टन उसके बाद दुब करें तो क्यों ने बात कर रहा है कि अब तो क्यों ने को ठीकर करने के बीजिए इसको भी लोग प्राइवाट तो पर बना सकते हैं चीज़े कर सकते हैं से रिलेटेड बी और पर रिसैक्लिंग भुत होती है तीक है बाहर मूर में भी आप देखे मामाले में और यहां पी का वosph MARTINा करने लोग कर्म के तरफ बहुत सारा इसा अच्छा है यह रुत कर्स्टा ओकार्श जाता है अग। रआत रहा हैं मेरिये शाज्टरिम एंग करने कि रहा है लगुत बहुत सारा आ सारा रहा है नही चीजर बनन जाता है यह करने तरह फारी मीधर सेथ Kal Copy highlighter से रहे किस नियूए टार में तरी में इसली उब ही ज़ कुछिए हैnin लिघ में बिदाष, मिल्याई में किछ अठिए लिद्चिछ बियनि मेरे हैं पर लोग मीडिया के तरफ लगाए जाते हैं तो उसे निकले पढ़ें लिखें लिखें देखें दुनिया में क्या हो रहा है चीज़ नए अवन्यूस कि इतने सारे लोगों के लिए इस तरह बाएं लोगों को अखल नहीं है अभी तक समय दी रपढ़ते रही है रिसर्च नह नहीं करेंगे जब तक आप इन नई चीज़ों पर नहीं जा सकते एक कॉलर को शामल करते हैं पिर इस ते को करते हैं असलाम लेकुम कौन बात करें कहां से असलाम लेकुम अच्छा गालिबन हमारा राप तुम्त का हो गया जी यह अपने बड़ी को ठीका अब सोचने और सम उसकर उड़ाना ये सिर्फ काम रह गए हैं और एक दो चीज़े देखने को मिलती हैं बच्चे आज का खास तोर पे जो बड़ा एक्टिव सोचल मीडिया के उपर हैं बड़ी फॉलॉइंग उनकी हो गई है उल्टी सीदी चीज़े करना मुटलिफ जगाँ पर जाना का मिजाज है कुशिछिए ये करें पहले कि कि किसी से उधार लेकर कोश्शिश करें कि ट्रैول करें जाकर बडुसरी दुनिया अपने जाकर देख़ो बड़ी बड़ी क buffy ने जिसकी आप अकसर मिसाले देते हैं और एक दूसरे को एक दूसरे बाते भी करते हैं इसके खिलाब लेकिन जाकर देखें अगर कभी किसी चाइनीज से मिलने का इतिफाक हो तो पता चले कि उनका लाइफ स्टाइल क्या है और किस तना जो है वो अपने मुल्की तरकी के लिए क जाते हैं बराबर में 6-7 गंटे की दूरी पर आपका जो तरकी में बारबर मिसाल देती हूं उसकी ज़रूए तेह देने की भी महां पर ही देख लेकिनों ने किस तरह से अपने आपको प्रवाइफ किया और किस तरह से उठाया है बिकोर आप दुरस्क्राइए बहुत सारे लोगों वहां जाते हैं हर साल, हर महीने, आप देखें उसमें किस तरह से जो है वो चीज़ें बहतर तरीके से वहां पर हो रही है और चल रही है तो मेरे खाल से ये चीज़े बड़ी इंपॉर्टन ने कर रही है तो आपने दुरस्का कि जाके जरूर देखें और ज्यादा दूर नहीं है आप जाकर देखें सफाई का अलम आप देखेंगे तो शायद बहुत सारे लोग जिनका जाने का इतिफाक नहीं हुआ वा जाकर खुद अपनी आँखों से देखेंगे तो उनको अंदाजा होगा कि किस तरह डिस्प्लिन कौमें रहती हैं, किस तरह काम कर रह रही हैं, आदा कर रही हैं, बहुत सारी पाबंदियों का सामना इरान को अर रहा, ये मिसाल दी जारी है, समझने के लिए इसको बजाए, इसके कि आप किसी और तरफ लेकर जाएं, समझने की कोशिश करें, कि मुश्किलात सिर्फ आपके लिए नहीं हैं, दुनिया में कि अपके लिए नहीं होती है जिन्दा काम की मिसालें, सिर्फ मिली नगमों में अपने आपको जिन्दा और पतानी कौन-कौन सी, आला हम दो को सब को माफ करें ये बाते करना और गाने के बनाना, इन चीज़ों से जब बहर आएंगे तब हमें पता चलेगा किस तरह रहा र पिजली यह पात के थी बिजली के लिए पाद किया थी जिए निब चाहिए थे आने के लिए पानि, बीजली में बचले आपे अपिजली बहुत प्रेड़ा है कर यह सबाएं जाए लिए गारो गए रफटा महीं है जा शल्डा है कि अपने घर में एक हाफता साथ ने कर बोला है, मैंने बास ह हमने फ़ाइता सफाई जा जा रहा है मुझे राद्री आपने साथ ख़्टा चेहरा है बहुत में चेहरे केमरे में रग्पहार में रियाज राज्राई है वो लोग वो दो चिंटी टी कैमरे मेरा गैने जाई आवाईटावर के में थाटतर डरा आवाया ए ए और दिक गुण बार बड़े जगाँ इंपर शो थीरा आप बाद पो बड़े घए एप स्थी उप्रेची एपेर के जिल एक आप से घुड़ो दिक है बड़ा एक जेटे म गौर्मेंट के तवस्सस से कमा सकते हैं ये वीडियो बनाके सही बगनी साफ का नमबर लेकर बश्रत ये आपके पास होना चाहिए बलको जी अब बात होनी बाकी है ये पता करना है कि ये पैसे केश की सूरत में ये चेक में मुबाइल में इजी लोड भी करा देए तो ये जर पता चल जा तो उसके बाद पर आप निकलते हैं कल से शायद इस प्रोग्राम में भी आपको नजर नाएं तो यही काम करेंगे सुबह से रात तक वीडियो बनाएंगे हैं लोगों की जो कच्रा डाल रहा हूंगे मेरे अखाब से मेरे मेडिया सबस्धादा पैसे कमा एगा मैं बार बार के रहे हूं बलकु लियुग मैं बहुत सारी मीडियो और बार सब्सक्रा डालते के तो वह इस पर भी पैसे मिल जाएंगे वोभी वीडियों मुवाली चलेंगी वोभी हैं? ठीक है जी, कॉलर रेंक उनको शामिल करते हैं या पर ये आज से शुड़ो होने आज की तारीख में जो लेक्टर्वनेंगी वो काम करते हैं जी अस्राम लेकुम कॉलर कहा बात करें मैं लिजारासानी बोल रहा हूँ फरमाईए क्या कहना चाहेंगे? जी लिजार साब हाँ बाई मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपसे पेले भी चैनल में बात नहीं जो प्रेंशनर हैं नहीं जी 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 को बड़े मसले है रहन Moneyाट आंशनर होका करेंची जी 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 उसके ऐपसे पर कोई कनौन चाहती है ठीक है भ reject trading protocol कि निजार साहथ आपने एक मामला की आपने एक बड़े मिए मसले की आख। इसको इन्शाल्ला UDN‐2 पर पहले इसको प्रिध। उसको पनुस्साजीम में लेके और उससे योपिया कामला जो है वो करना है कि कि दो तीन कॉल और बी आई हैं बीच बीच बी और लोग चाहते हैं योपिया के वहाल है से कि मसला हो और पैश्रस 6500 अभी दो दन पहले भी आकल साब का भी फोन आया तो उनका 6500 में तो नहीं गुजा रहा हो सकता है नहीं हो सकत बिल्कुल लॉजिकल है और नजर आ रहा है कि ऐसे नहीं हो सकता तो यह चीजों को थोड़ा सा बेखना पड़ेगा वेल यह सारी जी गुफटगू हो रही है और ब्रेक पर चलते हैं ब्रेक के बात वापस आएंगे तो आपके सियासी रानुमा मुंतकित हमाई में या अधरा रहा है कि और नाजरी ने इक विए पर आपको खुशाम देश कहते हैं आप से गुफटगू हो रही थी और बात हो रही थी खबरों की और इससकत आपके इश्यों है ऐस से बात होती आपके मुंतकित सियासी रानुमाऊं से या वक चलिफ तैसी जमादों के रानुम आप کलिया झे राचिह थे बढ़ेंगे थेशित दी शे से गालेंगे हैं वी झेपनली। त्सका मेरे दिफेटर हैं पां मेरे साथ का दॉणली में हमारे आप हैं नाइमान भिच Crash सबसे बहले तो दूआ आपकी जाने बाऊंगी मैं और कल एक बड़ा अफसोसनाग वाक्या हुआ आजाद कश्मीर और पाकिसान के मुख्तलिफ शहरों में जो जलजला आया है सोशल मीडिया पर उसको बड़ा तनकीद भी बनाया जा रहा है इस तरह की स्टेटमेंट देना क्या इन्फॉमिशन मिनिस्टर को जेब देता है पी टी आय ने अभी तक इसको कंडेम भी नहीं किया है जब पर बहुत सारे लोग इसको कंडेम कर रहे हैं अगर आप सोशल मीडिया पर ट्राफिक देखें इस हावाले से तो लोग बहुत जादा गम औगोसे में पाए जाते हैं और ठीक था किस हावाले से जो है वो क्रिटिसाइज किया जा रहा है बार बार लोग लिख रहे हैं इस पे सबसे पहले तो ये कल होने वाले नुकसान पर एक तो बहुत ही जादा दुख का भी इजहार करूंगी और अल्ला रभ अब लग अमारे मुल्क को अपने हिवज और अमान में रखे मुझे आवाद नहीं आ रही है बार की समगोंगी आएगी आपको मैं कैसी हूं जी जरा ओडियो का प्रॉब्लम चेक करें जी सुरतिहाल इस तरह से है कि बाज अकाद आपको फिलवदी बहुत अच्छी गुफटगू करनी नहीं आती और आप सिचोशन को समहाल नहीं पाते उनका जो स्टेटमेंट है वो कोई पार्टी पॉलिसी तो है नहीं वो एक उन्होंने एक जाती तोर पे और एक बहुत ही यह जो नेश्रल डिजास्टर्स हैं उनके उपर गुफटगू करने के लिए आपको बड़ा मोहतात रहना पड़ता है कि बींग अ मुस्लिम कांट्री और यहां के लोगों के इमोशन्स होते हैं और उस वक जाहर एक तकलीफ और एक तकलीफ और एक खौफ का जो आलम होता ह है उसमें इस तरह का स्टेटमेंट उनका हम सब को भी समझ में नहीं आया है तो इसमें बस यही सूरते हाल है कि आपके लिए जो पॉजिशन है और जहां पर आपको एकदम से किसी आफ़त पे यह इस तरह गुफटगू कर जानी पड़ती है तो हर एक के बस की बात नहीं हो इस वक्त और जो वो बात कहेंगी उसको तो पार्टी पॉलिसी के तोर पर ही लिया जाता है तो नहीं वो जाती बयान है कि जाती ख्यालात का लेकिन तबदीली और ये तो पार्टी पॉलिसी इस तरह की कोई भी नहीं है जिस तरह के लफजों का इस्तमाल जमीन हिल गई यह हो गया वो हो गया तो ये तो इनके एक जाती ख्याल था और जिसका उन्हों ने इजार किया मैंने आपको कहा कि जो ये इस बड़ी जमेदारा ना सीट है जहां पर आपको लफ़ों का चुनाओ आपका बहुत ही अच्छा होना चाहिए मुनासिब होना चाहिए तो मेरे ख्याल से कि वो आपने कुछ जहनी दबाऊ है और एक खौफ भी तक क्योंकि हम एक जलजला एक बहुत बड़ा देख चुके वे भी हैं और बड़ी आफ़तें और मुसीबतें हम उठा चुके हैं इस हवाले से तो मेरे ख्याल से वो इस वक्त जहनी तोर पर तयार नहीं थी उसके जवाब के लिए तो इस तरह का स्टेटमेंट दिया गया है चलें नहीं मामन सब आपकी तरफ आते हैं एक और बड़ा हम मसला अब होई यह राय के शहर कराची की अगर बात कर ली जाए तो कच्रा उठाना एक बड़ा काम बन चुका है और हो यह राय के जनाब 13,000 तन अगर कच्रा उठाय जाता है तो 30,000 तन कच्रा यहां पर वापस आ जाता है ऐसी सुरतियाल में जब मसाइल पहले से ही ज्यादा हो वहाँ पर ये एक बियान सामने आया है कि जिनाब जो कच्रा उठाते हुए किसी की अगर तस्वीर ले लेगा तो उसको एक लाक रुपे दिया जाएगा किस किसम का बियान है और क्या ये वाकी मटिरिलाइज होगा लोग ये जानना चाहते हैं कि ये संजीदा एक दम आते हैं जिनके बारे में कहा जा रहा था कि बड़े संजीदा हैं इस दफ़ा मसाल को हल करें के लिए लेहिए ना किमी के पास कराची का मूझुद है और साभका दोर में या जब भी हमने कराची सभाई पर मायीं स्टारट की हैं तो बथ किसम्री रहे ही कि・ यहां लोगों की धौतियां यहां पर लोगों की कमीज ने अपने वसाइल इस्तमाल की ए और जब केमशी ने स्तमाल की ए तो यहां पर इसी कराची वालों ने देखा कि एक साब यहां घटर के ढखने उठा उठा के गायब करता था और उस पर वजीर अलगी तस्वीर बनाता था और वहां फोटोग्राफरी होती थी अब इसके बाद आपको बता होगा कि वफाग की तरफ से एक नमाइंदा आया था उसने ऐलान किया कि हम लोग टीम कराची और क्लीन कराची करेंगे दस दिन मसलसल उसने भी वाराल ये कि जदोजेत की कचरा उठाया और जदोजेत क्या थी उसने कचरा उठा के नालों के साइड पर फेक दिया पार्कों में फेक दिया बिरीज के नीचे फेक दिया और हालत यह हुई कि उससे और मज़ीद नुकसान होगा इस कराची के अंदर सुर्य तेयाल यह है कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कराची में कचरे के अपर होई पॉलिटिक्स स्यासत हो रही है इस वग्डा़ आपको पता है कि सिन गौर्मेंट ने इलान किया था पाकिस्तन पिपिस्ट भर्ड ने एलान किया था कि गराची मोहिम अगर आप लोगों से थी है तो हम लोग इसको हम अच्छे तरीके से लीड करते हैं और अच्छे से करते है cel किबस वसाइल है यह जो इलान हुआ है इलान करने काมकूत यह था के यदियू आप मैं क schaut क्राची यहां फ्र मार कराची मेर कराची अम्हेय का मुजомина मुजुद ऩर मेर क्राची की जब हम कर लेते हैं तो फिर वहाँ आप चीजें में अमें डियुजा ऐहां हमें प्राची ऐ आप यह ची भी रखिये लेकिन ऐसी कुवतों के लिए खास और परी मेसिज है कि थोड़ा सुधर जाएं कराची के ओपर ये कचरी की सियासत से बाहर निकलें अगर हम सफाई करने निकलें तो मिरमारी फर्मागे कचरा दुबारा जाकर रोटों पे ना फिंगें दुबारा के दे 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 अगरें अंले कि आमें निकलें हैं आपके पास वसाईल हैं सबसे पहले तो ये तैय कर लेते है ना वरना बात में यह का कि हमारे पास शायद वसायल नहीं थे इस वज़ा से मुहिम जह मुकमल नहीं हो सकी वसायल है सिंध हुकुमत के पास? लेकिन बात यह है कि जितने वसायल सिंध गौर्मेंट को दिये जाते हैं जितना यहां पर फंड दिया जाता उसमें तो शायद कराची भी ना चल सके ले अभी देती है अभी तो एक सुबासटर रुपय का जो कराची पे की जिरान हुआ था एक सो तेरो रुपय का अगर अगर आफ लेकिन एन फसी के मद में जो रकम थी वो सारी मिल चुकी है वो क्लेर हो चुके है वफाग में सिंध हुकुमत का एक रुपया भी इस वक्त नही की रोकावा वन्ना फिर अभी मुर्तिजवाहाग साब और सेदगनी साब जो बार बर पहले यही स्टेटमेंट से शुरू करते थे अपनी साइपरिस बीफिंग आजकल वो खामोश है इस मामले पर और मैं आपको डॉक्यूमेंट्स भी चला देती हूं कि आपके आपको पर मत की रकम में यह आपको बताना चाहते हैं कि हमने फाटा का जो एक क्राइटेरिया बनाया है ना तो यह सूबों के जो हम लोगों ने कुछ फंट्स रोकने और रोक के फाटा को जो है ना फंट्स जारी किये जाएंगे अब एन्फियावाट की मत में अब कोई रकम नहीं न मिल चुका है बरहाल हाल यह था पिछले साल का भी मैं आपको बता देती हूं कि आप यूटिलाइजेशन ही फंट्स की नहीं की थी विड्रो हो गया था पैसा वफाक को वापस से लगया कितिस जुलाइको रोल बैक हो जाता है वो पैसा अब आप बताएगे आप लोग तो अगर पैसा मिल भी जाता है तो मैं आप बात बता हूं फंट की यूटलाइजेशन क्या होती है दो चीज़ें एक वो जो फंट जो ग्रांट दी जाती है कराची पेकेज के नाम से साबका दोर में मिया साथ ने इलाम किया था वो फंट की रकम वापस गई थी जो के वफाक ने अलाम किया था और जा रहा है आप आडिटर जो रिपोर्टर की आप ले रिपोर्ट भी निकाल गे मैं वो डॉक्ममेंट्स भी आपके सामने रख देता हूं टेबिल के उपर और मैं चैलेंज कर रहा हूं कि ये जो एक एन फसी आवाट की मत की जो रकम है इन्हों ने का कि फाटा के अंदर हमने तमाम सूबों की इस पेसे की बात नहीं है तो पैकेज की मत में उन्होंने बार बार बात करी है लेकिन एन्फसी की मत का सारा पैसा देज चुका है वाफाक से दो देखें दिया है तो बात ये को डाकुमेंटरी चीज तो होगी ना ये तो मैं आप सवाल कूछने का मकसद सिर्फ इतना है कि देखें जैसा भी आपने का कि MQM के पास इस शेहर का मेंडिट है अगर वो यही चीज क्लेम करते हैं कि हमारे पास भी अगर क्यूंकि आपके पास डिलिवर नहीं हुए अगर आपको फंड नहीं मिले तो टेक्निकली स्पीकिंग उनके पास भी नहीं गाए क्योंकि वो आपसे ट्रैंसवार रोके जाता है ठीक है अब दूसरी चीज है कि वजीर बल्दियात सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और जितने भी अथारिटीज हैं जो वाके ही सफाई की जिनके उपर आईद होती है अगर वो यह कहता है कि हमारे पास वसाईल नहीं है तो फिर नीचे वालों सो किस तरह डिमांड कर सकते हैं तो किसे आकाउंट पौर हो सकते हैं जब सिनकार्मिन नहीं एक बता हूँ यहाँ बड़ा डिस्प्यूट था कि कचरा जो है वह बल्दियात उखाएगा या फिर बात यहिए कि वह केमसी लेते हैं और बना कि अख्याराद बात अब इये कि जो चायर डिस्टिक्टिकट वहां से मदद ले सकता है और जो चायлемgy मदद कर सकता है। usr नहीं था भी डिस्टिक आ बागी चार डिस्टिकटगों का न सर भा पांट पूरा आम पर क्लेम करके इस बात को अगरी करके, कि यहां पर न सी मिल गया लेकिन हाप पी ऐसी नहीं दिया, हम कोशे कर रहा है, कि अब व वीडियो चला दें हम दो देंदें, और एक द्थाम में जब घृता हूं, बेल्कुझ बेल्कुल जब आप तो ग्रार्म के अंदर य वो जब की बात थी लेकिन अब इतने महीनों में दो तीन महीनों में क्लियर कर दिया था पहले की बात थी अब तो मिल गया है अब क्या वस्ट अब बत ये कि अगर मिल गया है तो इसमें बुरा ही क्या है कराची अगर बात ये कि सफाई होने जा रहा है अगर मिल गया है पहले कराची महीम करनी है, dream कराची clean कराची. देखें बात मैंने कह जितने वसायलें, जितने मसायलें, पाकिस्तान परटी और सिंग गोर्मेंट. दात यह है के अपनी मदद अपने त्यद अब इस इन इन चीजों को जो है वो लीट कर रही है और जिस तेजी से सफाई होरी है, मैं आप को ओता हूँ, डिस्टिक साउथ के अंदर, डिस्टिक एस के अंदर, अगर आप अभी भी बोलें तो चार सो तंप जो है वो तंपर लगे में और यह डंपर आर लेडी मुझूद है के में सी के बाद, लेकिन बात यह है कि फ्यूल खा जाना, यहां पर प्राबलम है, तो यहां पर मसला आता है मैनेजमेंट का, क्योंकि मैनेजमेंट ठीक नहीं है, आपकी प्लैनिंग ठीक नहीं है, तो यह प्राबलम आती रहेंगी, इसे बात है कभी बगेर पे लेशिए, आप मुझे बताया ना, यहां क्या होता है, हमने खच्रा उठा आप तो कच्रा भी नहीं उठा सके, आप कोई चीज यहां पर माली नहीं है, तो बाहराल यह के पचास अधा तन यहां फिरा आदे है, यहां कराशी के अंदर मेरे आप कच्रे पर मैंशे इंगेम ने सियासत की है, अब वफाक साहिए, यह उसने भी साहिए, चीक है, मैं स्कैंडल केस में सुप्रीम कोट से रुजू कर लिया है, अब आप लोग सुप्रीम कोट में जा रहे हैं, समझते हैं कि वहां से फैर इनफ जाए वो आपको ज़स्टिस वराम हो सकेगा इस जमन में जी, रिता सबसे पहले तो मैं उस बहन का जवाब दूँगी कि कश्मीरी हमाम पे जो आफ़त टूती है, वो जो मुसीबत में है, और मेरी बहन कहती है, कि हुकुमती तर्जमान जाती बातें करती है, जो गलत बात करें वो जाती बात है, और जो इनके मुफाद की बात हो, जो जो ड़नों को बात करें तो फिर वो उन्हीं की बात होती है, लिकिन बाराल जो ने बिलजारी की है कश्मीरीयों की और पुरी पाकिस्टानी कोम की तो बहुत बहुत है, ये मापी मांगे ये हुकुम अद इस पर एक्शन ले लेवे ले।। डरी आज़ी और जाती बात तेछे हुड़ कोई को पता है यहां मिदिया कि अदिया चैनलग में पता है कि वीडियो में जिसिस ने खुद भूना था कि मुझ पर फिर्ष्यर था आप इसको पैसला दे ले, छिफ़ा दे नवाज शरी खाना दे ले देडि nessaly में तो ए लार दो 好像 सबहारा है है आई जेक किया हुआ है इस वक्त जो है वह वह जा रहे है हमारा यह हग है और हमें तुह परसंद अमीद है के इंसाफ बिलेगा तो यह इस तरह से तो जाहर है हम जा रहे हैं हुपमत कोट में और बाकी मुझे पूरी तख्थिल का पता नहीं है आप मुझे बचा रही है तो कोट में तो जाना हमारा हथ भी है अच्छा ठीक है दूह आपकी जाने बाउंगी अभी के जो है इस वक्त वफाकी वजीर आपी वसाइल फैसल वाड़ा साब वो फिर कल आफ तब जहंगी साब भी कुफटगू कर रहे थे कश्मीर के वाले से इस वक्त प्रैम मिनिस्टर सा की बात हो रही थी 58 मों माले की हमायत आसल होने का दावा भी था और बार बार करादा जमा कराने की बात हो रही थी युनाइटेड नेशन में लेकिन हम बहुत अच्छी वात है कि प्रैम मिनिस्टर साब जाके खताब भी करने वाले 27 को we are expecting something good और कुछ एक वाइटल हमें development न प्रैट सकेंगे देखिए सुरते हाल यह है कि जब आप वहां पर करारदाद जमा कराने जाते हैं तो उस पर भी आपको तकरीवन 16 वोट्स की जरूरत होती है और उसके बाद यह फैसला होता है कि जहां आप करारदाद मिनिमम आपको 16 वोट्स की जरूरत होती है और वहां पर फिर आपको करारदाद को जमा कराते हैं और उस करारदाद को पास कराने के लिए तकरीवन 24 मुमालिक की आपको हमायत दरकार होती है अच्छा इसमें हमारे पास जो एक प्लस पॉइंट यह था कि OIC के इसके अंदर जो मौजूदा जो टीम है इसके अंदर तकरीवन 16 तो उसमें हमें ये एक बहुत ही जादा जिसको आप ये कहीए कि एक खुशफेहनी और आप ये कहें कि हमें ये था कि हमारा साथ दिया जाएगा इस कश्मीर के हवाले से कश्मीर शूप है लेकिन सूरत हाल हमारे साथ कुछ बतकिसमती सी ये रही है कि आप ने इस वक जो ख़जानों की बात हो चाहे वो इदारों की बात हो सभी जबू हाली का शिकार हैं बिलकुल इसी तरह से हमारी फॉरिन पॉलिसी जो के एक अरसे से जिसको पसे पुष्ट डाला गया जिसको जाती मफाद में मुल्की मफाद को पीछे डाला गया और किसी ने भी ये जुरत नह रहे थे तो उस वक्त हमारे जो फॉरिन आफिस वो काम ही नहीं कर रहा था और अब सूरतिया उनकी पैनिट्रेशन हमसे बहुत जादा स्ट्रॉंग है इस वक्त और हम उनका मुकाबला उस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं कि हम वो अरब मुमालिक जिनके ओपर हमने तक्या कर रखा था कि वो हमें इस चीज़ में सपोर्ट करेंगे उन्होंने भी इंडिया को इस मामले में सपोर्ट किया अच्छा उसकी वज़ा क्या है ठीक है कि कश्मीर एक ऐसा मामला है और हम उसको जमीनी बुनियाद पे नहीं हम उसको इनसानी बुनियाद पे इस वक्त लड़ है वो यह यह कि आप वहां पर यह ना कीजिए अच्छा उस सूरत हाल में यह है कि हमारे पास हम उस isolation की तरफ रहे एक अरसे तक के और उसका हुम्याजा हमने आज यह भुगता है कि इंडिया ने अपनी उस penetration का फाइदा उठाते वे और खास तोर पे आपको यह मालूम है कि इंडिया के जो एक बहुत बड़ी investment है अरब मुमालिक की जो उनके पास मौजूद है तो जाहर हर मुल्क अपनी कौम के फैसले में बात करता है इसको एक चीज़ को और इसके आपने बिल्कु ठीक है कि इंडिया के अंडर इंटरस्ट बहुत जयादा है जितने भी मिडलीस की कांटरीज हैं जितने भी बड़ी नेशन्ज अमेरिका कैनेडा यह दीक है जितने भी यह बात बलकु द्रूस तापने यह भी ठीक है कि माजी में जो फॉरण हमारी डिप्लामेसी रही है उसमें बहुत जादा लूपोल्स थे बहुत जादा उसमें कमजोरियां और हामियां माजूद थी having said that अब مس teamwork MON जाद का जो नि सफिच सटर्ट करते हैं तो पहले तख्रा करते हैं अकवानिस्तान का उसके बाद वो बात करते है जनाब बात अरब इरान और अमेरीका का जो पर नाग按ार का कामें का यहा हूद I। कर रहे होंगे तो वाइ डूंट वी स्टार्ट विट कश्मीर इशू कश्मीर इशू से क्यों नहीं स्टार्ट कर रहा है बात को ये बात हर कोई नोट कर रहा है बाहर भी ये बात हो रही है कि अगर इतना सीरस इशू है तो किसी भी आप स्टेट्मेंट में देख लें कहीं प बड़ा जदूरी है कि सी पैक एक वो फांस का करदार इस वक्त अदा कर रहा है कि जिसकी वज़ा से हमारे पास इन तमाम मुमालिक का एक जो परेशानी का हाल है जिसके अंदर इंडिया और यूएस का आपको याद होगा जो चार बहा पे इनोंने अपना वो बना रखा था और जो हमारे पोर्ट बनने के बाद से वो कितना डी वैली हो गया और उसके बात शुरू क्यों होती है अफगानिस्तान से बात एरान से क्यों शुरू होती है उसके पसे मनजर पर जाएए कि जिग्राफिकली उसकी क्या इंपॉर्टन्स है बात करने की एक तो यह है कि आपका वो बॉर्डर जो के इस वक्त पाक अफगान बॉर्डर जिसको ड गिल्गित बिलतस्तान पर भी गुफटगू करना शुरू हो गए आपके इंडियन्स का ये कहना है कि वो एक डिस्प्यूटिट टेरिटरी है और वो उसको भी हासल करना चाते हैं वो कहते हैं पूरा कश्मीर ही हमारा है अच्छा उसमें क्यों है ये सी पैक जब से ये सी पैक हुआ आपको ये मालूम है कि अचानक क्या हुआ कि हिंदुस्तानी हुकूमत ने थ्री सेवन्टी कश्मीर के अंदर खतम कर दिया आखिर ऐसा हुआ क्या था ट्रम्प से जब मुलाकात हुई है इस वक्ट चाइना और पाकिस्तान और आने वाले वक्तों में सी पैक की जा रहा है चाइना की वज़ा से ये दोनों वो मुमालिक हैं जो कि सूपर पावर की तरफ मूव कर रहे हैं अब ये परेशानी अफगानिस्तान एरान साओधी मुमालिक जितने भी हैं और आपका यूएस ये वो तमामें जिनका ट्रेड मुतासर होता है अब होगा ये कि ल लोग नाखुश हैं या अगर उनको प्राब्लम हो रही है तो कि या विड्रॉल की तरफ जा रहा है इसके ऐसा बिल्कुल जिए को इससे किस तरह को रिलेट करेंगे थोड़ा साइसको एक्स्प्लें की जाएं देखे मैं आपको ये बिताओं कि सी पैक चाहे हुकूमते जो कि इस वक्त के यहां तक के पहुँच चुका हुआ है तो इस वक्त आप ये बहुत ये दोनों मुमालिक के जो स्टेक्स हैं और उनकी इंवेस्टमेंट्स हैं वो इतलग चुकी हैं तो इस वक्त हमारी हिफाज़त करने के लिए चाइना भी मौजूद है आप अगर ये क जाता ये है कि गिलगत बलतस्तान जब और कश्मीर उसने ये जो डिस्प्यूट स्टार्ट किया कि वो ये तमाम खता उसके पास आ जाता है तो सी पैक का रूट उसकी तरफ चला जाता है और ये जो पाकिस्तान को जो फाइदा होने के लिए जा रहा है वो इंडिया को होग हैं कि उसकी बाडी लेंग्वेज को आप नोट करें और इस वक्त उसको ये मालूम है अफगानिस्तान का जो वहां से एक सिक्यूर एग्जिट है वो भी पाकिस्तान की ही वज़े से उनको मिलेगा और इनों ने जो चाबहा का जो ये बनाया था उसकी रीजन भी ये दी कि पाकिस्तान ने इनको इस तरह एक मैंसको यू तो नहीं कहूंगी इस बात को इस्तमाल करते थे कि आप क्योंके हमारा रास्ता इस्तमाल करते हैं वो उस मुष्छरफ दोर में आपको पता है कि कितने डॉलर्स आते रहे और क्या-क्या-मामलात यहां पर रहे तो उस चीज़ को उस चीज़ को इन्होंने खत्म करने के लिए चावाँ बनाएं वहाँ पर हमने गवादर खड़ा कर दिया अब ये जो सूरतिहाल है इसकी वज़ा से बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे मुमालिक की उनकी आप ये समझें कि सतर मुमालिक को फाइदा पाकिस्तान की जमीन से होगा और ये इस वक्त इन्टरनाशनली इसको एकसिप्ट नहीं ही करना चाए चले इसके उपर भी मज़ीद बात करते हैं में तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कैस्टान से वजीर आजम साब कुछ कर सकेंगे कश्मीर को बचाने के लिए अब देखें बात ये है कि यासर भी ने एक बात की कश्मीर इशू पर बात क्यों नहीं हो रही है जब سबी स्टार्ट होती है तो अगवालिस्तान से मामला स्टार्ट होता है बात ये है कि जब वजीर आजम صاحب ने इस قوم से खताब किया था तो इस खताब में बात ये है कि ये कहा कि कौम आदा घंटा आ है और जो है जुम्हे के दिन अपने अतिजाज रिकॉर्ड करा है और ये बात आज गुजरे भी टाइम गुजर गया आज काफी टाइम जो है वो चला गया पीशे बात ये है कि कौम को ये मेसेज दिया कि ऐसा करना चाहिए कौम को अगर मैं बात करूँ उसकी वज़ए ये है कि मुझे लिंक करना है मैंने 27 सितंबर को United Nation में जाना मैंने खताब करना है यानि कि एक बात तो किलिए रोगी 27 सितंबर तक जो है वो इंडिया खुली छूट दे दिये कि उसके बीच में हमने कुछ नहीं करना से वितियाज रिकार्ट कराना है फिर आपको बता होगा या आर्टीकल 370 और आर्टीकल 35 A का जब नफास हुआ तो उस वक्त बात ये है कि उनका जो वजीरे खारजा है इंडिया का और वजीरे जो इनका फॉरेंट मिनिस्टर है उस वक्त वो निकल गए इंटरेशनी दोरों पर वो मसकत भी गया वो बेरीन भी गया निपाल भी गया सौधी अरब में गया और दुबई में भी गया और सौधी अरब में जाके एक बड़े एक्स्पो के अंदर उसने बताया कि मैंने यह आर्टिकल क्यों लगाया फिर अमेरिका गया फ्रास गया हमारा वजीरे खारजा और फारण मिनिस्टर यहां बंक की के सो रहा था और वजीर आदम हमारे सदावार लेट होते यहां 27 सितंबर तक खुली चूटे एडिया को के हमाएंगे रोड पे इतिजाज रिकार्ड करेंगे इसके लावा लिएमीन रिकार्ड पात यह कि एक तोले डॉनल्ड टरम्प की जो है ना बड़ी लिंग्विज देखें इस कौम ने देखा असे दो दिन पहले ना मुद्री के गले में हाथ डाल के पूरे स्टेडियम को उन्होंने दोरा किया इतने खुश थे वह इतने हैपी थे कि उनको पता है कि बात यह यह कि सेलेक्टिट वजीर आजम जो है एक अदद जो है उनके दिये वे जो उन्होंने इसक्रिप दिया हुआ है इसक्रिप पे अपता है इसक्रिप कर लेकर आ जही लेकर और जिस असक्रिप सिमट है मैं आपके साथ बात ही करूं असक्री फटाबर वाले आपको लेकर आए गौम यह बात यह कि देख रही है अपोजिशन पकड़के बंड कर दी जादी उठाके बंड कर दी अमेरिका को खुछ करने के लिए यहां फिर सहीद को बंड करके चलेगा है वहां से ट्यूट हो गया जी थैंक यू वेरी मच इमरान खान के आपने बड़ा अच्छा एक्तामात किया बात ये कि कौम के साथ ओरी मजाख इस वक्त अब कल की मजाख आप देख लो एक तक बात पता है कि एक तो मिरासी नो ने अपने रखेंवें अपनी अपनी इनको न कोटे थे When शबात हैं जेमात के अंदर मिरासी नकल क्या कांग किया कि शुराट इया है क्या मौकुफ क्या रहा है कि कश्मीर का जो मामला था ये देखे ना कि तोyrus अब अब खाल करें आप मुझे ये बताईए आप अगर होते आप अगर होते आज बेशा डुबादी कों सबाद कर रही है आज आप पर इस ताइस को आप क्या एक्षपेक्ट करते हैं कि कौन से एजंडास हैं जिसके उपर वो बात करें जिसकी वज़े से पूरी दुनिया को ये बात समझ में आये कि कश्मीर का मसला इस वक्रीजन का सबसे हाम मसला है क्या राय रखते हैं सब्सक्राइब आज से कुछ दिन पहले अमेरिका के दोरे पर जब इमरान खान साब गए थे ना तो डोनल्ड टरम ने मिटिंग की थी और का कि हमने अगवालिस्तान से अपनी फोजे निकालनी है बिल मलबा पाकिस्तान बे डालता है ठीक है तो एसी सुरह त्याल के अंदर बात ये कि एसी सुरह त्याल के अंदर अमेरिका ने अपनी फोजे निकालनी है खुदा के लिए इस वक्त उस सिस्टम कैसा ना बने जिस पे एरान ने आपको वोड दिया है अभी एरान के खिलाफ एरान के उपर अगवालिस्तान दे फोज निकालनी है एरान की तरफ जानी है कोई ऐसा माइदा ना करके आ जाए जो है वो अंडर दर गिराउंड बेतर ये उन्होंने फोज निकालनी है आप कशिमीर का इशू रखें आप बताये कि हमारे अपने बॉर्डर सेक्योर नहीं ह हमारे अपने बॉर्डर तबाव हो रहे हैं हमारे पाकिसान पे रहे हम करें वजीर आजम साब बात ये इतने एख़ियारा दिये कौम भी है बेठी हूई है तो आप ये एंडिस्पेट कर रहे हैं कि और दे टेबल कोई अग्रीमेंट ना हो जाए जिसके बाद जिए हम किसी और बातो है बातो है ये वापने नुक्ते को बयान नहीं नहीं चैजिए नहीं अगरे और तेबल नूल लीग ने बात कभी नहीं कि नूल लीग नहीं कि नूनली के हुकुमत में कभी भी हिंदुस्तान को नहीं हुई कि यह आतिकर लेकर आता लेकिन आपकी हुकुमत को पता था कि आप उनके साथ अंडेटेबल वाक्य जो है डील करके आए आपने वह जुन्दियाल हमारे दोस्त नहीं था अशल तु मसला यह था था हमारा मरी में भी उसने नहीं आना था फिर हमारी नवासि की शादी में नवासी की कहता थे ला हमारे पास 58 जो है मेंबर हैं जो हमें ए इंसानी हुकूब की कांसल में वोर्ड देंगे हम्ह canyon कोराद आत कि यही तो बताया दुख मैंने आपको क्यों नहीं ला सके। आपकी कोई फारेंट पॉलिसी नहीं है। आप जहाद लेकर सुदी से लेकर ठाट से चले जाए। आपकी कोई विजेंड नहीं है आपका। आपका कोई मुल्ख से कोई हम्दीज आपने कहा CPEC लाया तो खेर बाराल जर्दादी साथ थे हमारे तोल में जर्दादी साथ नहीं लाये थे सी पैक पे आप तमाम लोगों को पढ़ने की जरूरत है उसकी हिस्टी को जाने और उसको समझने की कोशिश करें आप तो रहने दीजिए ना वो जो कच्रे पर पैसे देंगे वो जाकर हॉस्पुटल इसको दे दीजिए और वहां की जो अवां मर रही है भूग से अफलास से उनको जाकर वो पैसे देदें हम तो वैसे भी कर रहे हैं अब कर रहे हैं वो भाग गई तो आप रहे हैं तो आप पहले जारा सुरण की बात मुक्मल हो जाए ना पहले बात मुक्मल हो जाए हैं और वहां मुक्मल हो जाए तो जी समझाना चामँक्थ हैं जब कोई बात करता है इस अगई पूरी होसले के साथ हुए हीए तो आप को समझाना चारें सुनी नहीं सकते कैसे सुने उन लोगों की जिनका चेर्मेन जो है जो वजीर आजम पिछले दौर का नाहल हो गया अब हम उनकी सुने अब आप मुझे यह बता दीजिए ना करें के कैसे का बाजार गरब और दूसरी बाद उसकी बज़ा यह कि संकीत बरदाश नहीं करते हैं स सो से उपर इस लोग पर्संट रखे हैं पीटी आई ने जिनकी लाखों करोड़ों में तंखाएं जा रही है उनका काम क्या है पिछली पोग्रेस बताना नया कुछ भी नहीं है अच्छा के नमाशिक ने चोड़िये की आसे उन दर्दारी ने फदियाल एकाउंट में पैसे ने लिए उनकी बात पकमर होने दें वह लिए उसके लगाएं ने लिए हैं अच्छा कोई डाली गल्ने माली जितना शोर आप जाएंगे बेनकाब करेंगे आप लोगो जो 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 जी लाभी को बेनकाब करेंगे मैं आप पराणाम है मैं दुआएंच नाया देगा सिर्दोंगान अब मेरी बात उल्ट आसे आप जो मैं आप आपण आपनिए ने वजिए सुरळ साइबा हो जो जो C-PAC की 60 रहा चाहिता पर नौशरी साथ को सजा देनी है फिर ये बताएं पर नामा में सीपेक भी था जो मुकमल माकाम हो गई जो यह कहते रहे हैं कि हम इनसानी उकूर काउंसल में जो है जी हमारे 58 मेंपरान है अब क्या करें अच्छा एक है कि खामोशाब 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 लो लो को अजा जो है आख जो है यह वह फिकान चाहिए ठीक हमनु करादा टक मुर्षा है प्रशाब करें इ्गतार में है जवादा सकी तैक मुड़ाशाब खाम हाथ मुझाSpot भी यह जवाभ खामोशाब का मुझाफीर यह जाओ खौाइ जवाब ले ले लेते हैं आब आप इम कामान है यह ट्रम्प कहते हैं, शन्तिराम डिशमक्रविक्त डाहर। विसरीराधाई उस जवाब पहुंँने हैं, और पहुंदे हैं दिया जवाब उसका जवाब दिया। डायर जवाब दिया जूए इसका जवाब दियाáis sharing तो बार बार जो है वो एक तो इसके उपर बात हो थी दूसरा अने एक स्टेटमेंट कल और दिया वजी रादम साब ने कहा अब बड़ा कैटेगोरिकली के जी हमने जो अफगानिस्तान में जंग लेडिया है अमरीका की वो लड़के हमने बहुत बड़ी गल्ती किया है और न जंसियों ने आई यह साही को यह बेड़ के उनों ने कहा है ठीक है ठीक है अभी दूआ से पूछ लेते हैं जी दूआ कैसे रिस्पॉंड करेंगी यह स्टेटमेंट जवाएंगे देखे मैं यह सब को बताना चाहती हूं कि इतनी जुरत परची माफिया नहीं कर सकी इतनी जुरत जो है वो चोर माफिया नहीं कर सकी कि आप उस टाकत की आँखों मेँ आँखें डाल कर आप उसको ये बता सकेंगे पाकिस्तां कैए वास्ते इमरान खानल सब लिखके जुनायटरिधन डेशन में खताब करना वर्ना बात बता है एकसा सलिप बड़ी चल्ती मार जाते हैं बात यह कि खक्राइब नियुक्डा के लिए इसवी जुनुनायटरिय लिफेन वाद कि दूसरों को ये लिजान देती हो क्या करें क्या करें से थेबो साहिबा मेरे में रह नहीं पाती आप कितनी महबत बरी गुफटबू में असल में इनके बोलें कि लिए लफ रह गए करने के लिए तो कुछ भी रही है आज यकीन करें जिन जिन लोग कहते थे थे ना आई पाकिस्たान से तुबा मेरे मौला हमारी दूआ है अगर घलती से हमने कमांग ली थी तो मेरे मौला में पराना पाकिस्तान लोटा दो इस वक्को बात पता है कि हम मैं फिर वादो हमें बुजिल बुजिल लोता दो परफिस्धिक्वी जुंण रहा है कि नीम के पतों के नीचे सो रहा है वो दिफा तो यहां बात यह के एक तो यहां सुरत या लिए यह यह सारे मिरासी लेकर आगे डाक्टर फिरोज फिर्दोस अववान साहिबा कल कहती है कि बात यह कि तब्दील ही आने वाली यार खुदा आगा नावे जनादे में यह मजाखे चल रही है इस काम के साथ मजाख हो रही है अभी सवाल एक तरफ रह गये ना भी जवाब लेना था कि यह जो एलिगेशन लग रहा है जो नेट नेशन के अंदर बात हो रही है जैसे आप एक्स्प्रें करी थी चाहूंगा उसको कंटीनियू करें ताके उसक को मालूम है और इस वक्त वहाँ पर जो मंकंद्बा लडने जा रहा है उसका आप उठा कर एक टीम देख लेए हमारे पास तो ना लाइक्व का वो टोला रहा है कि आप उठा कर देख लेरें के काते हैं? किया दूट की करप्शन पकड़ी गई थी हैल के मनसूब में हमला से खा गई थी निकाला और इन्हों ने उनको शेल्टर दिया उनका नेपा केस भी माफ हो गया दूद की दूली बन गई वो जितने नालेक आपको शेल्टर चाहिए बात फाद चोधरी को दुनिया जानती है सौधी अरब के दोरे पे अमरान खान साथ गया तो शेखों ने कहा यार यह तुम कराए में मिलते हो कि हर वजिर आदम के साथ आते हो यह लाइक उनके पास जाकर लाइक हो गए दूसरे जमातों में जो है नालेक पर अच्छा बिखाता है तो उनको मश्वरा दें कि कच्रे पे सेल्फियां बना जो इन्होंने आवार्ड लोगों को देने जाकर मिठी में जो वहां पर बच्चे मर चुके हैं अब तक 600 से जाएद उन बच्चों को जाकर कोई प्रोटीन दें उनको जाकर कोई सप्लिमेंट्स दें कि व करें काम ये तो आप को करना है नम हुआ को मीठी काम कर रही है ये थे सारे ये डूसरी जब्चे काम जाके दर रहें को कब नड़ों कर रहे है उनको मैं बता दें ज्यorf şunu एकम कर रही है इस वक्यार नहीं करister मान कर्न को पाल प्ता है बाध्वर्ड बेंक पाकिस्तान के लिए के लिए कि टीन माँ बाध पाकिस्तान की हालत ही होगी जो खटमड़् नेपाल गी है। तीन माँ बाद पाकिस्तान की आला ऐसी होगी के इस मुल्क की कंडिशन ऐसी होने वाली है कि खडबंटू से भी बत्तर हो जाएगी यह इनकी पोग्रेस है फार्टी त्री मिलियन जो के छापे गय थे वो क्या होए थे वो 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 पीपल स्काटी पार्टी के दौर में जो एक सूरत इहाल हुई थी वो बताएंगे वो नोट कहा चले वा आपके आपके कमरों से निकले वो नेप आपके अतादी नहीं थे परसों पकड़ा लिया आपक इसकी अवाम है जिन्होंने उनको मैंडिर कि आ है वो एक्षिन लड़ कर आए है नहीं महमान साब आपका आपका दूआ जबेर आपका आप तीनों महमानों का बेहर चुक्रिया जट्यत्यत्यां जी आज के वाडर एक्ट्रफ के आपके अट्या जिए क्ट्रवार इसकाश् पुछिश़्िशे ही हैं अब तक या हो रही है हो भी सब के सामने इसे हावले से इन्शा लागे भी गुफ्टकू होगी प्रोग्राम का वक्तिया खتم होता है कल जा आसी फरोग्राम में आपसे दूबर मलकात होगी मुहमद्यासर। अधियासर और गुनमानी कराजी की टीम को दीजे जासर पाकस्तान जन्दमार्ट